हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल राज एजुकेशन हेल्प में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप इस थंबनेल में दिखाई दे रहे हैं कि हमारा टॉपिक है रोड साइड मरम्मत से संबंधित जो वाहन की तकनीकी जानकारी से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है उनका भाग टू ये आपके सामने है। जो एक से लेकर तीस तक के जो प्रश्न थे वो हमने पिछली वीडियो में देख लिए हैं दोस्तों। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो उस वीडियो को आप जरूर देखें दोस्तों। और ये यूनिट की बात करें तो high court driver की यूनिट संख्या बाईस है, वो चल रही है दोस्तों। दोस्तों हमारे जो वीडियो है उनकी विशेषताएं हैं, सबसे बड़ी विशेषता ये है कि हम संपूर्ण जानकारी पूर्ण व्याख्या सहित वो इस वीडियो में दे रहे हैं दोस्तों। और सबसे जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है वो आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। जैसे ये जो प्रश्नों की सीरीज है शुरू होगी, जैसे ही हमारा syllabus पूरा होगा तो आपके लिए प्रत्येक दिन वो मॉडल पेपर है आपके लिए मैं लेकर आऊँगा दोस्तों। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों जो एक से तीस तक के क्वेश्चन है वो पिछली वीडियो में आपको मिल जाएंगे, अगर आपने नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं। तो आज का इकतीसवां प्रश्न है, उस इकतीसवें प्रश्न की बात करते हैं कि किस इंजन की पावर कम होती है। तो ऑप्शन नंबर एक है अंतर्दहन इंजन, नंबर दो है बहिर्दहन इंजन, नंबर तीन दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ अंतर्दहन और बहिर्दहन इंजन में दोनों में तुलना की जा रही है। तो, तो दोस्तों मैं बता दूं आपको कि उसे इसका जो करेक्ट उत्तर है वो ए हो जाएगा, क्योंकि जो बहिर्दहन इंजन होते हैं वो तेल की इनमें खपत भी ज़्यादा होती है और इनमें एनर्जी भी बहुत ज़्यादा खर्च होती है, मतलब उत्पन्न होती है। जैसे भाप टरबाइन इंजन है जो बिजली बनाने का काम करता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें जो अंतर्दहन इंजन होते हैं ये छोटे इंजन होते हैं बहिर्दहन की तुलना में, तो इस प्रकार पावर है वो किस में कम होगी, अंतर्दहन इंजन में कम होगी। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं कि जो अंतर्दहन इंजन है इनकी जो कार्यदक्षता है इंजन की वो बहिर्दहन की तुलना में बहुत ज़्यादा अधिक होती है। इसके अलावा जो अंतर्दहन इंजन है वो तुरंत स्टार्ट किए जा सकते हैं और कार्य क्षमता ज़्यादा होती है। तो इस प्रकार ये बनावट में सरल होते हैं, सस्ते होते हैं, हल्के होते हैं। इसकी तुलना में जो बहिर्दहन इंजन है वो महंगे होते हैं तथा आकार में बड़े होते हैं तथा ईंधन की खपत ज़्यादा होती है, स्टार्ट करने में समस्या होती है, कार्य क्षमता कार्यदक्षता है वो इनकी कम होती है बहिर्दहन की। इस प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों कि किस इंजन में कंडेंसर की आवश्यकता नहीं होती। दोस्तों ऑप्शन नंबर एक है अंतर्दहन, बहिर्दहन, दोनों या कोई नहीं। तो दोस्तों इस जो प्रश्न है इसका उत्तर हो जाएगा ए। अब दोस्तों ये कंडेंसर क्या है, इसका मैंने पहले भी आपको बताया था दोस्तों कि ये कंडेंसर होता क्या है। कंडेंसर को हिंदी में संघनक कहते हैं, संघनक। तो दोस्तों ये संघनक क्या होता है, किसी भी जो तेल है, तेल जो तेल को गाढ़ा करने का या सघन करने का काम है वो करता है। और बहिर्दहन इंजन है उसमें आपको पता है कि ये बहुत बड़ा इंजन होता है और इसमें तेल की जो मात्रा है उसको सीमित रखने के लिए कंडेंसर की सहायता ली जाती है, ताकि ये जो बहिर्दहन इंजन वैसे ही बहुत ज़्यादा तेल की मात्रा को खपत करता है, उस तेल की मात्रा को ख़त्म खपत है उसको कम करने के लिए या सीमित तेल की मात्रा को मात्रा ही उसमें जले, इसके लिए कंडेंसर की आवश्यकता होती है दोस्तों। तो इस प्रकार जो इंजन है, इंजन में कंडेंसर की आवश्यकता नहीं होती कौन से में, अंतर्दहन इंजन में, क्योंकि अंतर्दहन इंजन है वैसे ही एक संतुलित जो पोपेट वाल्व होता है या इनलेट या इंजेक्ट जो प्रणाली होती है उसके द्वारा एक सीमित मात्रा में ही इन जो ईंधन है वो इंजन के अंदर पहुंचाया जाता है। तो इस प्रकार जो अंतर्दहन इंजन है इनमें कंडेंसर की आवश्यकता नहीं होती दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस इंजन में कम पावर उत्पन्न होती है? तो ऑप्शन नंबर एक है four stroke cycle engine, two stroke cycle engine. One minute दोस्तों, तो हमारा प्रश्न था कि किस इंजन में पावर कम होती है, तो ऑप्शन नंबर एक था फोर स्ट्रोक इंजन, नंबर दो था टू स्ट्रोक इंजन और थ्री स्ट्रोक इंजन और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक। दोस्तों इसका कारण क्या है कम पावर का, आप सबको पता है जो फोर स्ट्रोक इंजन होता है इसमें जो स्ट्रोक चार स्ट्रोक होंगे, पिस्टन की अगर चार बार गति होगी तो जो क्रैंकशाफ्ट है वो दो बार घूमेगी और दो बार क्रैंकशाफ्ट घूमेगी उसमें से केवल एक ही बार है वो इंजन को इन पावर मिलती है, शक्ति मिलती है। वो है मतलब इसमें जो तीसरा स्ट्रोक होता है पावर स्ट्रोक, केवल पावर स्ट्रोक में ही उसको एक शक्ति मिलती है पिस्टन को, बाकी जो तीन स्ट्रोक है वो केवल इसकी कार्यप्रणाली से संबंधित है दोस्तों। तो इस प्रकार जो फोर स्ट्रोक इंजन है उनमें क्या है, चार स्ट्रोक में केवल एक ही में पावर मिलने के कारण इसमें पावर कम पैदा होती है। इसकी तुलना में जो टू स्ट्रोक इंजन है, तो टू स्ट्रोक इंजन में क्या है, पिस्टन दो बार गति करता है, दो बार में से एक बार क्रैंकशाफ्ट घूमती है और एक बार भी पावर मिल जाती है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बात करें जो टू स्ट्रोक इंजन है वो सबसे अच्छे तो दोस्तों फोर स्ट्रोक इंजन ही होते हैं, क्योंकि केवल पावर अधिक होती है किसकी, टू स्ट्रोक इंजन की। इनके अलावा बात करें कि जो टू स्ट्रोक इंजन है इसमें जो टू स्ट्रोक इंजन में पोर्ट होते हैं वो जहाँ फोर स्ट्रोक इंजन में वॉल होते हैं वहीं टू स्ट्रोक इंजन में क्या होते हैं, पोर्ट होते हैं। कौन कौन से, इन पोर्ट, एग्जॉस्ट पोर्ट और ट्रांसफर पोर्ट। और इसके अलावा बात करें तो इसकी जो टू स्ट्रोक इंजन है इसकी यांत्रिक दक्षता होती है वो भी कम होती है, क्योंकि जो इसके पुर्जे होते हैं, क्योंकि ये प्रत्येक जो गति है इसकी पिस्टन की गति उसमें पावर जनरेट करता है, इसके कारण जो इसकी यांत्रिक दक्षता है मतलब इसके जो उपकरण है वो जल्दी ही काम आ जाते हैं। इसके अलावा जो आउटपुट है वो भी इसका कम मिलता है, या कहें कि इसकी दक्षता है, कार्य करने की दक्षता वो कम है, ये जल्दी गर्म हो जाते हैं। कौन सी, टू स्ट्रोक इंजन की बात कर रहा हूँ मैं। या कहें कि इसमें जो ईंधन है, आप सबको पता है कि जिस समय ये ईंधन को अंदर देता है उसी समय उसी के साथ में ईंधन को बाहर भी निकालता है, तो उसके साथ में क्या कुछ बिना जला हुआ ईंधन भी बाहर निकल जाता है। तो इस प्रकार जो ईंधन की खपत है वो भी टू स्ट्रोक इंजन में ज़्यादा होती है, और ये आवाज़ भी है वो फोर स्ट्रोक की तुलना में ज़्यादा करते हैं, और ईंधन अधूरा जला हुआ ईंधन ही बाहर निकाल देता है। इसकी तुलना में जो फोर स्ट्रोक इंजन है उनमें ईंधन की खपत कम होती है, आवाज़ कम करते हैं, या गर्म अधिक नहीं होती है, दक्षता बहुत अधिक होती है, आउटपुट है वो मतलब ईंधन खपत की तुलना में आउटपुट अच्छा निकालते हैं। तो इस प्रकार इन दोनों की तुलना है दोस्तों। ये इसका संपूर्ण वीडियो में मैंने पहले अपलोड कर दिया है, आप अगर विस्तार से जानना, जानना चाहते हैं तो आप हमारे पिछले वीडियो में जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस इंजन में, किस इंजन की मैकेनिकल दक्षता अधिक होती है? किस इंजन की मैकेनिकल दक्षता अधिक होती है दोस्तों? तो इसमें ऑप्शन नंबर एक है टू स्ट्रोक साइकिल इंजन, फोर स्ट्रोक साइकिल इंजन, दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो मैकेनिकल दक्षता की बात कर रहे हैं, यांत मैकेनिकल दक्षता को ही हिंदी में यांत्रिक दक्षता कहते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बी, क्योंकि जो यांत्रिक रूप से सक्षम होता है वो टू स्ट्रोक की तुलना में फोर स्ट्रोक इंजन है वो क्या है, थोड़ा सा अच्छा होता है दोस्तों। आगे बात करें दोस्तों पैंतीस नंबर प्रश्न की, आईसी मतलब इंटरनल कम्बशन इंजन में चूषण, संपीड़न, शक्ति और निष्कासन चार प्रक्रम आवश्यक है। दो स्ट्रोक इंजन में ये प्रक्रम विलोपित रहते हैं। मतलब जो इंटरनल जो कम्बशन इंजन होता है, अंतर्दहन इंजन के हैं हिंदी में, इसमें चार स्ट्रोक होते हैं। सबसे पहला चूषण, जिसे अंग्रेजी में सेक्शन स्ट्रोक कहते हैं। नंबर दो संपीड़न, संपीड़न को कंप्रेशन स्ट्रोक कहते हैं। तीसरा शक्ति स्ट्रोक, जिसे पावर स्ट्रोक कहते हैं। और चौथा है निष्कासन स्ट्रोक, निष्कासन को एग्जॉस्ट स्ट्रोक कहते हैं। ये चार स्ट्रोक होते हैं दोस्तों। तो दो स्ट्रोक इंजन है, इन चारों में से दो स्ट्रोक इंजन में केवल दो ही रहते हैं। और वो क्या कौन कौन से रहते हैं दोस्तों? जो पैंतीस नंबर का उत्तर क्या हो जाएगा, ए, मतलब जो चूषण और जो निकास है ये इसमें लुप्त रहते हैं। वो जो कंप्रेशन की प्रक्रिया है उसमें और जो पावर की प्रक्रिया है, पावर जनरेट करने की, उसी के साथ में इन दोनों को पावर के साथ में निष्कासन कर लिया जाता है। नहीं सॉरी दोस्तों, मैं आपको बताऊं दोस्तों, जिसमें जब इसमें जो टू स्ट्रोक इंजन होता है, जब इसमें जो इन एग्जॉस्ट स्ट्रोक है वो काम करता है कभी, जब धुएं को बाहर निकालते हैं तो जब कंप्रेशन की प्रक्रिया होती है उसी के साथ में क्या है, जली हुई गैसों को बाहर निकाल दिया जाता है। इसीलिए तो ये दोस्तों इसकी ये कमी है कि इसमें बिना जला हुआ ईंधन भी कुछ मात्रा में बाहर चला जाता है और जला हुआ ईंधन कुछ मात्रा में अंदर रह जाता है। इसलिए इसकी जो यांत्रिक दक्षता है वह फोर स्ट्रोक की तुलना में थोड़ी सी कम है दोस्तों। आगे बात करें दोस्तों, फोर, फोर स्ट्रोक इंजन में शक्ति उत्पन्न की जाती है। बात करें क्रैंक की एक परिक्रमा में एक बार, क्रैंक की दो परिक्रमा में एक बार, पिस्टन की प्रत्येक स्ट्रोक में एक बार, क्रैंक की चार परिक्रमा में एक बार। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, क्रैंक की दो परिक्रमा में एक बार। आप सबको पता है पिस्टन चार बार गति करता है तो क्रैंक शाफ्ट है वो दो बार घूमेगी और इसको पावर है केवल एक बार मिलेगी। एक दो चार, ये तीनों आप ध्यान रखना कि जो पिस्टन की गति है वो चार बार होती है, चार स्ट्रोक हो, हो जाते हैं, और जो क्रैंक शाफ्ट घूमती है वो दो बार घूमती है और दो बार घूमने में केवल एक ही बार है वो, वो क्या है उसको शक्ति मिलती है। बाकी जो दूसरी परिक्रमा है उसमें क्या है, ये केवल इंजन की कार्यप्रणाली को चलाती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, टू स्ट्रोक इंजन में शक्ति उत्पन्न की जाती है। ऑप्शन नंबर एक है क्रैंक में, क्रैंक के एक चक्र में एक बार, क्रैंक के दो चक्र में एक बार, क्रैंक के चार चक्र में एक बार, पिस्टन के प्रत्येक स्ट्रोक में एक बार। तो दोस्तों जो दो स्ट्रोक इंजन है इसमें पिस्टन दो बार गति करता है, क्रैंकशाफ्ट एक बार घूमती है और शक्ति भी है क्या एक बार मिलती है। तो इसका प्रश्न जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर एक है, वो करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो अगला क्वेश्चन है कि पेट्रोल इंजन में संपीड़न अनुपात सामान्यतः रखा जाता है। जो पेट्रोल इंजन है उसमें संपीड़न का मतलब कंप्रेशन जो अनुपात है वो, तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है पाँच से दस के बीच में, वो क्या हो जाएगा, करेक्ट उत्तर हो जाएगा दोस्तों हमारा।
दोस्तों इसमें जो पेट्रोल इंजन होते हैं इसमें ज़्यादा कंप्रेशन की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि इसमें स्पार्क के द्वारा है वो ईंधन को जलाया जाता है, फिर भी इसको कंप्रेस किया जाता है। लेकिन जो डीजल इंजन होता है उसमें कंप्रेशन की प्रक्रिया के द्वारा ही डीजल को जलाया जाता है, तो इसलिए उसमें संपीड़न अनुपात है वो ज़्यादा रखना जरूरी है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, हमारा है कंप्रेशन रेशियो किसे कहते हैं। कंप्रेशन रेशियो क्या होता है, मतलब आप कंप्रेशन किस प्रकार निकालते हैं कि कंप्रेस, कंप्रेशन कितना कंप्रेशन किया गया है। तो इसमें ऑप्शन नंबर एक है total volume, swept volume, A और बी दोनों और इनमें से कोई नहीं। तो बात करें दोस्तों जो पिस्टन है, एक तो हो गया टोटल वॉल्यूम, एक हो गया जब पिस्टन ऊपर गया तो उसके अलावा जो क्लियरेंस वॉल्यूम रहता है, क्लियरेंस वॉल्यूम किसे कहते हैं, जो पिस्टन और सिलेंडर हेड के बीच में जो बीच में कंप्रेस करने के बाद में जो आयतन रहता है उसे कहते हैं। तो टोटल वॉल्यूम में अगर क्लियरेंस वॉल्यूम का भाग दिया जाए तो कंप्रेशन रेशियो आ जाता है दोस्तों। तो इस प्रकार इस ऑप्शन का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक, मतलब टोटल वॉल्यूम बटा क्लियरेंस वॉल्यूम दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिस्टन के टीडीसी पर पहुंचने के बाद पिस्टन के ऊपर बचे स्थान को क्या कहते हैं। पिस्टन जब टीडीसी पर पहुंचा तो पिस्टन के ऊपर जो स्थान बचा है जहां ईंधन है वो कंप्रेस हो रहा है, उस स्थान को क्या कहते हैं। अभी मैंने बताया था, पिछले उत्तर प्रश्न में भी आ गया था दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर एक है स्वेप्ट वॉल्यूम, नंबर दो है क्लियरेंस वॉल्यूम, नंबर तीन ए और बी दोनों, और नंबर तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी, मतलब क्लियरेंस वॉल्यूम दोस्तों। तो दोस्तों आपके सामने दो शब्द है, एक तो है क्लियरेंस वॉल्यूम और दूसरा स्वेप्ट वॉल्यूम। ये क्या होता है दोस्तों, क्लियरेंस वॉल्यूम तो वो होता है जब पिस्टन है वो टीडीसी पर पहुंच जाता है, तो जब ये पिस्टन के और टीडीसी के बीच में जो ईंधन है उस स्थान को क्या कहा जाता है, क्लियरेंस वॉल्यूम। इसके अलावा दोस्तों बात करें स्वेप्ट वॉल्यूम, तो स्वेप्ट वॉल्यूम किसे कहते हैं, जो ये यहाँ ईंधन है इसका स्वयं का जो आयतन है वो मतलब इसका घनत्व या आयतन क्या है, आयतन कितना है उसको क्या कहते हैं, स्वेप्ट वॉल्यूम कहते हैं दोस्तों। हेलो दोस्तों, फिर बात आती है कि इन दोनों में अंतर क्या है। दोस्तों जो स्वेप्ट वॉल्यूम है ये किसका, गैस का आयतन की बात कर रहा है, और जो क्लियरेंस वॉल्यूम है जो स्थान है इन दोनों के बीच में उस स्थान का कुल आयतन कितना है। तो इस, इस प्रकार दोनों में ये अंतर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बयालीस बयालीस नंबर प्रश्न है कि सिलेंडर के अंदरूनी व्यास को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक है थ्रो, बोर, टीडीसी, बीडीसी। आप सबको पता है बीडीसी है सिलेंडर का निचला भाग है, टीडीसी है वो क्या है, सिलेंडर का निचला भाग है, और जो बोर है वो सिलेंडर का अंदरूनी भाग है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, बी, मतलब बोर, सिलेंडर का अंदरूनी भाग व्यास क्या कहलाता है, बोर कहलाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है डीजल इंजन में संपीड़न अनुपात सामान्यतः रखा जाता है। जो मतलब डीजल इंजन है उसमें संपीड़न कंप्रेशन अनुपात, दोस्तों बात करें जो पेट्रोल इंजन की बात आई थी तो उसमें कितना था, पाँच से दस के बीच में था। अब अब बात आ रही है डीजल इंजन की, तो ऑप्शन नंबर एक पाँच से दस, पाँच से पंद्रह, बारह से बाईस, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो सी हो जाएगा, मतलब इसमें जो संपीड़न अनुपात है वो ज़्यादा रखना होता है दोस्तों।
तो इस प्रकार जो ऑप्शन नंबर तीन है वो करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। इसके अलावा बात करें जो संपीड़न अनुपात को निकालने का जो फार्मूला था वो क्या था, कुल आयतन, कुल आयतन में किसका भाग लगाना है, क्लियरेंस आयतन का। कुल आयतन में क्लियरेंस आयतन है जो हमारा, उसका भाग लगाना है दोस्तों। आपको अभी ऊपर प्रश्न आया था इसका। तो बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो प्रश्न नंबर चौवालीस है हमारा, निम्न में से कार्बोरेटर का कौन सा कार्य नहीं है। ऑप्शन नंबर एक है पेट्रोल का इस्तेमाल रिजर्व बनाए रखना, पेट्रोल का वाष्पीकरण करना, बाहर के अनुसार वायु पेट्रोल मिश्रण की परिवर्तित मात्रा की आपूर्ति करना, वायु को साफ अथवा फिल्टर करना। तो दोस्तों इसमें जो ऑप्शन नंबर चार है वो सही हो जाएगा, क्योंकि ये जो फिल्टर का काम है ये वायु को साफ और फिल्टर करने का काम है, वो एयर फिल्टर करता है, बाकी सब काम है वो कार्बोरेटर करता है। कार्बोरेटर का जो मुख्य काम है वो क्या होता है, हवा और पेट्रोल का मिश्रण करना। और दूसरी बात, जो ये कार्बोरेटर है केवल और केवल पेट्रोल इंजन में काम करता है दोस्तों, डीजल इंजन में नहीं। इसके अलावा बात करें जो ये कार्बोरेटर का जो द्वारा हवा हवा और जो पेट्रोल का मिश्रण है उसका अनुपात क्या होना चाहिए, तो जो साधारणतया ये मोटरसाइकिल होती है उसमें सत्रह अनुपात एक, मतलब सत्रह लीटर अगर वायु होगी तो उसमें एक लीटर पेट्रोल होगा। और इसको दोस्तों इसके अलावा बात करें तो कार्बोरेटर करता क्या है, इसको वाष्प में कन्वर्ट कर देता है। ऑप्शन नंबर देखो दो हमारे सामने आ रहा है कि जो पेट्रोल का वाष्पीकरण करना, वाष्पीकरण का मतलब क्या, वायु तो एक प्रकार की वाष्प के टाइप में ही है, इस पर पेट्रोल की बूंदों की बौछार करने से क्या है, पेट्रोल भी क्या है वाष्प के रूप में इसके अंदर घुल मतलब घुल जाता है दोस्तों। तो इस प्रकार जो रेशियो है इन दोनों का, हवा और पेट्रोल का, वो क्या है सत्रह अनुपात एक। वो सबसे बेस्ट जो दहन के लिए होता है, सबसे अच्छा पावरफुल, वो पंद्रह अनुपात एक हो सकता है। तो आपके परीक्षा में जो भी इनमें से जो ऑप्शन पूछे और प्रश्न की जो लैंग्वेज हो कि उसमें क्या पूछा गया है, सबसे अच्छा पूछा गया है या सामान्य रूप से पूछा गया है, तो उसके हिसाब से आप उत्तर दे सकते हैं। ये दोनों ही उत्तर है वो करेक्ट हो सकते हैं उस स्थिति में। आगे देखते हैं दोस्तों, पेट्रोल इंजन में वायु ईंधन अनुपात इसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। मतलब पेट्रोल इंजन होते हैं उसमें वायु और ईंधन का जो अनुपात है किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर एक है इंजेक्टर, कार्बोरेटर, गवर्नर, फ्लाईव्हील। आप सबको पता है जो वायु और ईंधन का जो अनुपात है वो कौन करता है, कार्बोरेटर करता है दोस्तों। इंजेक्टर है वो क्या है कि इस क्या कार्बोरेटर द्वारा भेजे गए ईंधन को अंदर ले जाने का काम करते हैं दोस्तों। और फ्लाईव्हील है वो कैमशाफ्ट की स्थिति को गति को समान रूप से बनाए रखने का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, टीडीसी से बीडीसी के बीच की दूरी को क्या कहते हैं। एकदम सिंपल है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। स्ट्रोक, बोर, सीसी और या सभी। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा दोस्तों, स्ट्रोक। आप सबको पता है टीडीसी बीडीसी के बीच में जो पिस्टन गति करता है उसको एक स्ट्रोक कहा जाता है, चाहे वो ऊपर से नीचे हो या नीचे से ऊपर हो दोस्तों। ये टीडीसी हमारा टॉप में होती है, वो बीडीसी बॉटम में होती है, मतलब नीचे होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, समय के बाद इंजन वाल्व का खुलना कहलाता है। ये मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था और अभी दोबारा आ गया प्रश्न, बहुत अच्छा प्रश्न है। समय के बाद में ऑप्शन नंबर एक है लीड। लीड यानी होता है नेतृत्व करना, मतलब पहले, तो इसमें बाद की बात हो रही है। लेग होना पिछड़ा हुआ, पिछड़ना, मतलब इसमें पिछड़ा ही है देखो, समय के बाद इंजन वाल्व खुलना मतलब पिछड़ गया है। तो इस प्रश्न का उत्तर वो क्या हो जाएगा, लेग, मतलब जो समय के बाद इंजन वाल्व खुलते हैं थोड़ा सा, मतलब अपनी टाइमिंग से थोड़ा लेट, तो उसको वाल्व लेग कहते हैं। वो आपको पता है क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, डीजल इंजन में कंप्रेशन रेशियो निम्नलिखित में से क्या होता है? डीजल इंजन होता है उसमें जो कंप्रेशन रेशियो क्या होता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर एक है एक दस से दस दो, बारह एक से बाईस बाईस एक, पाँच दो से पाँच दो पाँच, एक पाँच से दस दो। तो यहाँ जो डीजल इंजन उसका कंप्रेशन रेशियो है वो कितना रख सकते हैं दोस्तों हम? ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, बारह एक से बाईस एक के मध्य वो कंप्रेशन रेशियो हमारा रहना, मतलब कम से कम जो बारह अनुपात एक है वो हमारा रहना जरूरी है दोस्तों। अब इसमें जो बारह अनुपात एक है वो क्या है, मतलब जो सिलेंडर का कुल आयतन है वो कम से कम बारह है, तो उसका जो क्लियरेंस वॉल्यूम है वो एक ही रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से डीजल इंजन का कंप्रेशन प्रेशर क्या होता है, पौंड प्रति वर्ग इंच। तो यहाँ ऑप्शन नंबर एक है तीन सौ पचास से पाँच सौ पचास, सौ से दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर से तीन सौ बीस, एक सौ एक से एक सौ दस के बीच में। तो इसका प्रश्न का उत्तर है वो करेक्ट क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ पचास से पाँच सौ पचास दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इंजन का भाग है नंबर एक सिलेंडर, पिस्टन, फ्लाई व्हील, ए और बी दोनों। दोस्तों आपको बताऊं, मैं एक बात बताना चाहता हूं कि जो इंजन के वैसे तो भाग तीनों ही है, लेकिन यहाँ ऑप्शन के हिसाब से अब आपको निर्णय करना है कि ऑप्शन सी कौन सा होगा दोस्तों। ये आपके एग्जाम के अंदर भी ये पोजीशन हो सकती है, तो इसमें जो नज़दीकी उत्तर सही होता है वही उसको ही एग्जाम बोर्ड है उसको सही मानता है दोस्तों। ये बात आपके लिए प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छा है कि अब आप इस प्रश्न में कौन सा उत्तर सही करोगे। आप कहोगे कि फ्लाई व्हील है वह भी इंजन का ही भाग है, और हाँ आप सबको पता है कि इस प्रश्न का जो उत्तर है वो क्या हो जाएगा, ए और बी दोनों। आप सबको पता है सिलेंडर है वो इंजन का होता है, उस सिलेंडर के अंदर पिस्टन गति करता है तो ये इंजन हो गया। इस पिस्टन और सिलेंडर का जो काम होता है वो होता है केम शाफ्ट क्रैंक शाफ्ट को घुमाना। जो ये क्रैंक शाफ्ट है इसी के ऊपर है वो ये फ्लाई व्हील जुड़ी होती है। तो यहाँ जो ऑप्शन के हिसाब से उत्तर बैठ रहा है हमारा ये ए और बी दोनों हो जाएगा दोस्तों। इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर क्या है, मतलब सिलेंडर और पिस्टन दोनों किसके भाग है, इंजन के भाग। फ्लाई व्हील किसका भाग है, क्रैंक शाफ्ट का दोस्तों। यहाँ बात कर रहे हैं, वैसे क्रैंक शाफ्ट और फ्लाई व्हील दोनों ही किसके भाग है, इंजन के भाग ही हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, इसके अलावा दोस्तों बात करें जो इंजन है इसके सबसे नीचे है वो क्रैंक शाफ्ट है वो जुड़ी हुई होती है, इसलिए हो सकता है इसमें इसको इंजन का भाग नहीं मान रहे हो, और वैसे ये इंजन का ही भाग है। क्योंकि दूसरी बात बात करूं मैं तो इंजन का जो मुख्य काम होता है इंजन का, तो उसका केवल यही भाग है कि वह क्रैंकशाफ्ट को घुमाए। बाद में जितनी भी प्रणालियां काम कर रही है वो क्रैंकशाफ्ट के आधार पर काम कर रही है। तो इंजन का केवल काम क्या है, क्रैंकशाफ्ट को घुमाना। आगे पहियों को घुमाने का काम किसका है, क्रैंकशाफ्ट को घुमाना, या जो ट्रांसमिशन सिस्टम है उसको घुमाने का काम किसका है, क्रैंकशाफ्ट का। तो इस प्रकार यही कारण है कि इंजन का भाग है वो फ्लाईव्हील को नहीं माना जाता, क्योंकि फ्लाईव्हील क्रैंकशाफ्ट के ऊपर लगा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से किस धातु का सिलेंडर बना होता है? जो सिलेंडर है किसका बना होता है? ऑप्शन नंबर एक है पीतल, लोहा, ग्रे कास्ट आयरन, उपरोक्त में से कोई नहीं दोस्तों। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है सबको पता है, मैंने पिछले वीडियो में भी बता दिया था, ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है। इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बावन नंबर प्रश्न कि मल्टी सिलेंडर में कितने सिलेंडर का प्रयोग किया जा सकता है? ये तो साधारण प्रश्न है। मल्टी का मतलब होता है एक से अधिक। अब आप देख लो मल्टी में कौन कौन से सिलेंडर आ सकते हैं। मल्टी का एक होता है सिंगल, एक होता है मल्टी। मल्टी का मतलब हो गया एक से अधिक होना, एक सिलेंडर, एक, एक सिलेंडर दो पिस्टन, एक से अधिक सिलेंडर, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो सी हो जाएगा, एक से अधिक सिलेंडर, क्योंकि मल्टी शब्द कहीं भी आ जाए तो उसका मतलब ये होता है कि एक से अधिक है। अब एक से अधिक कितने भी हो सकते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से किसके प्रयोग से सिलेंडर हेड बनाया जाता है? एकदम सिंपल प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है कि सिलेंडर हेड किसका बनाया जाता है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर एक है कॉपर, नंबर दो कास्ट आयरन, नंबर तीन एल्यूमिनियम एलॉय और बी और सी मतलब कास्ट आयरन और एल्यूमिनियम एलॉय। तो जो इस प्रश्न तिरपन संख्या प्रश्न है इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी, मतलब जो कास्ट आयरन है उसका भी बनाया जाता है और एल्यूमिनियम एलॉय है उसको मिश्र धातु का बनाया जाता है। अब देखो मिश्र धातु का क्यों बनाया जाता है कि अगर केवल इस बात करें कि कास्ट आयरन का बनाया जाएगा तो ये भारी ज़्यादा हो जाएगा, और अगर ये एल्यूमिनियम एलॉय का केवल बनाया जाएगा तो ये हल्का ज़्यादा हो जाएगा, मतलब कमजोर धातु। तो इन दोनों के मिश्रण से क्या होगा, इसका वजन भी ज़्यादा नहीं होगा और ये मजबूत भी होगा और अधिकतम जो टेम्परेचर है उसको सहन करने की क्षमता भी इसमें हो जाएगी दोस्तों। इस प्रकार किसका बनता है, जो सिलेंडर हेड है किसका बना होता है, कास्ट आयरन और एल्यूमिनियम एलॉय का। दोस्तों आगे बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, प्रश्न संख्या चौपन है हमारी, निम्न में से किस दो प्रकार के रिंग पिस्टन पर फिट होते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और हमने काफ़ी दस बार कम से कम पढ़ लिया है इसको हमारे वीडियोज में। प्रश्न ऑप्शन नंबर एक है card ring oil ring, compression ring oil ring, oil ring small ring, compression ring और परफोरेटेड रिंग। बहुत ही अच्छा जो प्रश्न है हमारे सामने है, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, कंप्रेशन रिंग और ऑयल रिंग। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों बात करें कि आपको पता होगा कि कंप्रेशन रंगों की संख्या रिंग है उनकी कितनी संख्या कितनी होती है? दो, क्योंकि कंप्रेशन है ऊपर से बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है, इसके लिए कंप्रेशन के लिए दो रिंगें रिंग है वो इस्तेमाल की जाती है दोस्तों। जो पिस्टन होता है हमारा, पिस्टन के ऊपर सबसे पहले एक नंबर पर ही यहाँ एक नंबर कंप्रेशन पिन, दो नंबर पे कंप्रेशन पिन और तीन नंबर पे ऑयल पिन, ऑयल रिंग, क्योंकि ऑयल वो नीचे रहता है तो ये ऊपर नहीं जा सके, केवल ऑयल ये एक ही पिन काम रिंग काम कर जाएगी। कंप्रेशन यहाँ जो ईंधन जलता है वहाँ गैसें उत्पन्न होती है, उष्मा उत्पन्न होती है, इस उष्मा को नीचे आने के से रोकने के लिए दो रिंगों का प्रयोग किया जाता है। तो जो पिस्टन है उस पर तीन रिंग होती है, लेकिन प्रकार कितने होते हैं? दो। कौन कौन सी? कंप्रेशन और ऑयल रिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, सुपर चार्जिंग का तात्पर्य है, ऑप्शन नंबर एक है निकास का दाब बढ़ाना, सिलेंडर में जाने वाले ईंधन की मात्रा को बढ़ाना, इंजन सिलेंडर को अधिक घनत्व की वायु भेजना, ठंडा होने के लिए वायु प्रदान करना। तो ऑप्शन नंबर सी है इसका करेक्ट हो जाएगा दोस्तों कि जो इंजन सिलेंडर को अधिक घनत्व की वायु भेजना। चार्जिंग किसे कहते हैं? जो इंजन सिलेंडर है इसके अंदर आप सबको पता है टू स्ट्रोक इंजन होता है, इसमें क्या होता है जो पोर्ट होते हैं वो ईंधन को अंदर आने का काम करते हैं, वॉल इसमें नहीं लगे रहते। तो इसमें क्या है टू दो स्ट्रोक में संपूर्ण प्रक्रिया है वो इंजन की पूरी हो जाती है। तो इसमें क्या है चार्जिंग किसे कहते हैं, जो हवा और पेट्रोल का मिश्रण होता है उसको अंदर लाना, जो हवा और पेट्रोल है उसी को चार्ज कहते हैं। चार्ज यानी होता है शक्ति, पावर, पावर है वो ईंधन के रूप में अंदर भेजी जाती है ताकि उसको बाद में जलाकर उसमें से उष्मा पैदा की जा सके दोस्तों। तो ये जो होती है वायु होती है सिलेंडर के अंदर जो अधिक घनत्व की वायु भेजते हैं, तो इस वायु में हाँ हो सकता है, हाँ ये ये भी सही है कि डीजल इंजन में भी ये वायु का काम होता है, क्यों? क्योंकि हवा को कंप्रेस करना होता है। तो क्या है साधारण भाषा में जो वायुमंडल में गैस होती है उसका घनत्व बहुत कम होता है क्योंकि ये खुली अवस्था में होती है, लेकिन अंदर उसको कंप्रेस करना है, उसको अधिक जितनी मात्रा में वायु चाहिए उतनी तो हो, हो, होनी चाहिए। तो इसके लिए अंदर है वो अधिक घनत्व की वायु को भेजा जाता है, मतलब कम जगह पर अधिक वायु को भेजना, उसका घनत्व अधिक होना कहलाता है दोस्तों। आगे बात करें प्रश्न संख्या छप्पन है हमारा, वीडियो काफ़ी लंबा बन रहा है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा दोस्तों आप सभी से, लेकिन मेरी ये मजबूरी है क्योंकि मैं बिना व्याख्या के, बिना पूर्ण जानकारी दिए आपको मैं नहीं छोड़ सकता दोस्तों। आगे देखते हैं, प्रश्न संख्या छप्पन है, पेट्रोल की तुलना में डीजल ईंधन होता है। ऑप्शन नंबर एक है आसानी से प्रज्वलित, नंबर दो है परेशानी से प्रज्वलित, समान रूप से प्रज्वलित, इसके प्रज्वल व्यवहार के विषय में कहना कठिन है। तो दोस्तों इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा, परेशानी से प्रज्वलित। दोस्तों ये क्यों हुआ आप सबको पता है, जो डीजल यहाँ जो डीजल ईंधन की बात हो रही है, पेट्रोल है वो जलने में सबसे माहिर होता है दोस्तों। इसके अलावा जो डीजल ईंधन है इसको किसके द्वारा जलाया जाता है, कंप्रेस के द्वारा। तो कंप्रेस, कंप्रेशन के द्वारा जलाने पर क्या होता है कि जो वायुमंडल में गैसें होती है वहाँ से जब ये वायु को लेता है, बाद में उसको कंप्रेस करता है, तो इसमें वायुमंडल में आपको पता है कई प्रकार की गैसें हैं। तो ये अंदर जब इंजन के अंदर जो वायु, वायु जाएगी तो उसमें कई प्रकार की गैसें होंगी और इन सब गैसों का जो घनत्व होता है वो अलग-अलग होता है। तो कभी-कभी क्या है, इन कई प्रकार की गैसों के अंदर होने के कारण जो कंप्रेशन रेशियो है वो सही नहीं बन पाता और सही नहीं बन पाने पर जो डीजल इंजन है वो पूर्णतया जल नहीं पाता। या कहें कि जो डीजल इंजन है, जो, जो इंजन के कई पुर्जे हैं वो अगर सही ढंग से काम नहीं कर रहे हैं तो उस स्थिति में भी कोई परेशानी हो सकती है दोस्तों। तो इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, परेशानी से प्रज्वलित होता है, मतलब कभी-कभी इसके सामने समस्याएं आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगला प्रश्न है, पेट्रोल इंजन में उचित दहन के लिए कार्बोरेटर द्वारा वायु ईंधन का अनुपात आपूर्ति करना चाहिए। पेट्रोल इंजन में उचित दहन के लिए ऑप्शन नंबर एक है बीस अनुपात एक, सब पंद्रह अनुपात एक, सत्रह अनुपात एक, तेरह अनुपात एक। प्रश्न जो सामान्यतः ये सामान्य श्रेणी है और विशेष परिस्थितियों में अच्छी दहन क्षमता के लिए आपको पंद्रह अनुपात एक भी आप इसका उत्तर दे सकते हैं, लेकिन यहाँ कोई विशेष परिस्थितियों की बात नहीं हो रही है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, सत्रह अनुपात एक दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रश्न संख्या अट्ठावन है हमारा, निम्न में से किस की सहायता से डीजल इंजन में डीजल जलता है? दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर एक है स्पार्क प्लग के द्वारा, इंजेक्टर द्वारा, कंप्रेशन द्वारा, इनमें से कोई नहीं। आप सबको पता है इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, डीजल इंजन हमेशा किसके, डीजल ईंधन है वो किसके द्वारा जलता है, कंप्रेशन के द्वारा, मतलब जो संपीड़न है उसके द्वारा। कंप्रेशन के द्वारा वायु को गर्म कर दिया जाता है, बहुत ज़्यादा अधिक तापमान पर 300 से साढ़े तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक इसको गर्म किया जाता है। फिर इसके ऊपर डीजल की जो फुहार है वो लगाई जाती है जिससे ये जलता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा फ्यूल इंजेक्टर का कार्य नहीं है? जो फ्यूल इंजेक्टर होता है उसका काम नहीं है। ऑप्शन नंबर एक है बाहर की आवश्यकता अनुसार ईंधन की निश्चित मात्रा का मीटरिंग करना, निश्चित समय में ईंधन का पूर्ण एटोमाइज करना, ईंधन का वाष्पीकरण करना, एटोमाइज ईंधन को दहन कक्ष में समान रूप से वितरण करना। तो ऑप्शन नंबर हमारा जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा दोस्तों कि ईंधन का वाष्पीकरण करना ये इसका काम नहीं होता। फ्यूल इंजेक्टर है वाष्पीकरण का काम है, कौन करता है?
तो दोस्तों बात करें यहाँ फ्यूल इंजेक्टर की, तो जो फ्यूल इंजेक्टर होता है वो केवल डीजल इंजन में काम करता है। और आप सबको पता है कि डीजल इंजन होता है उसमें वाष्पीकरण की कोई आवश्यक, ईंधन के वाष्पीकरण की आवश्यकता नहीं होती। इसके अलावा दोस्तों बात करें ईंधन का वाष्पीकरण है, अगर पेट्रोल इंजन की बात करें तो ईंधन का वाष्पीकरण कौन करता है, वो कार्बोरेटर करता है। तो इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा, सी प्रश्न उत्तर सही हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, प्रश्न संख्या साठ है हमारा कि निम्न में से कौन पेट्रोल इंजन से संबंधित नहीं है। ऑप्शन नंबर एक है पिस्टन और पिस्टन रिंग, बिल्कुल पेट्रोल में इंजन में होते हैं, कार्बोरेटर भी होता है, स्पार्क प्लग भी होता है। ईंधन इंजेक्टर, जो ईंधन इंजेक्टर है वो किसमें लगा रहता है, डीजल ईंधन में, क्योंकि जो संपीड़ित वायु होती है उसके ऊपर डीजल को की फुहार करने के लिए कौन काम करता है, ईंधन इंजेक्टर काम करता है। तो दोस्तों ये इकतीस से साठ तक के क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो गया दोस्तों। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि जो ये हमारा वीडियो है, ये प्रश्न है, ये सब आपको पसंद आया होगा और मेरे द्वारा प्रत्येक प्रश्न की जो व्याख्या की जा रही है ये भी आपको पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर ये आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें दोस्तों। और दोस्तों आग, अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो नेक्स्ट वीडियो अपलोड होने वाला है उसकी जानकारी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर तुरंत मिल सके। दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।